Hello guys welcome to vision online study I am Yuvraj Malik and आप देख रहे हैं मेरा चैनल। सो गाइस एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ का भविष्य अब शुरू होने वाला है। मैं तो ये कहूँगा, लेकिन बहुत बड़ा पहाड़ जो हमारे सामने था पंद्रह सोलह विषयों को लेकर वो अब जा चुका है। सो, कैसा हुआ आपका एग्ज़ाम? मैं तो घर पहुंच गया हूँ ठीक ठाक और एग्ज़ाम के बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी सब कुछ जो कोई मैंने एक्सपीरियंस किया है चीटिंग के बारे में या फिर सिटिंग अरेंजमेंट के बारे में, क्वेश्चन के स्तर के बारे में, सबके बारे में चर्चा करेंगे। दो मिनट के लिए मैं आपके पास आया हूँ क्योंकि मैं बहुत एक्साइटेड था, इस वजह से मैं थोड़ा जल्दी आ गया। खैर ये तो बात की बात है। फिलहाल मैंने कुछ देखा नहीं है कितने क्वेश्चन मेरे सही हैं कितने गलत हैं। वो हालांकि मैंने मेजर किया है कि नब्बे से लेकर 110 इसके बीच में मेरे नंबर आएंगे और let's see देखते हैं क्या होता है। अब जितने क्वेश्चन मैच की कर सकते हैं उसकी उत्तर कुंजी मिलाकर दो या तीन जो हम ऑनलाइन साइट्स चलाते हैं उन सभी से मिलकर अब जब मैं आपके लिए उत्तर कुंजी बना रहा हूं और शाम को छः से सात बजे तक ये उत्तर कुंजी अपलोड हो जाएगी, जो कि चार पांच जनों से वेरीफाई करवाई जाएगी, इसलिए इसमें थोड़ा समय लग जाएगा। तो वेट कीजिए आप उत्तर कुंजी का। और स्तर के बारे में बताऊं तो साठ क्वेश्चन का स्तर डाउन था जो कि हर कोई कर सकता है, साठ से पैंसठ क्वेश्चन, ठीक है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल थे और किए जा सकते थे। हालांकि जो शिक्षण कौशल और बाल मनोविज्ञान वाला चीज़ थी, जो वो साइड थी, वो काफ़ी टफ I है और मतलब कि वन वर्ड में आंसर देना उसके बहुत ही मुश्किल हो रहे थे, कोई भी एग्जैक्ट आंसर हमें नहीं मिल पा रहा था। पाँच से छः क्वेश्चन छोड़कर बाकी सभी में यही हाल था। और अगर बात करें स्टेबल जीके में, उत्तर प्रदेश के कुछ क्वेश्चंस काफ़ी टफ डाले हुए थे और कुछ क्वेश्चन बहुत ही आसान थे और वर्तमान से रिलेटेड थे। करंट की बात करूं तो करंट काफ़ी आसान था, हिंदी काफ़ी आसान थी, इंग्लिश काफ़ी आसान थी, संस्कृत भी आसान थी। तो गाइस बस लास्ट में यही कहना है कि स्तर मीडियम था, कुछ क्वेश्चन हार्ड थे, कुछ क्वेश्चन आसान थे। मैथ जैसा आता है नॉर्मल उससे थोड़ा सा हाई था। जैसे यूपी टेट में मैं एट्थ लेवल का ना होकर नाइन्थ या टेंथ लेवल का मैथ दिया हुआ था। वेल जिस जो मैथ करना जानते हैं, यानी जिसके पास ट्वेल्थ में मैथ था, उन्हें तो कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी मैथ के सभी क्वेश्चन करने में। सो, हालांकि पता है क्वेश्चन पेपर में दिमाग ख़राब हो जाता है और कुछ का कुछ लिख देते हैं, एक आधी ओवर राइटिंग तो की ही होगी, मैंने भी की है एक क्वेश्चन में ओवर राइटिंग। तो खैर ये तो सारी बातें इस तरह मैंने आपको बता दिया। सीटिंग अरेंजमेंट हमारे स्कूल का अच्छा नहीं था। चीटिंग की बात करें तो चीटिंग नाम मात्र के लिए थोड़ी बहुत होती है, वो तो हुई है। और अब्सेंट की बात करें तो हमारी क्लास में पाँच जने अब्सेंट थे। सो गाइस आप भी बताइए आपके वहाँ का हाल क्या था, पेपर कैसा हुआ, चीटिंग हुई या नहीं हुई। और क्या लगता है आपको कि मेरिट कितने पर बनेगी? तो मैं आपको बता दूँ कि मेरे हिसाब से 75 नंबर वाला सेफ होगा। 75 से नीचे की फ़िलहाल मैं कोई गारंटी नहीं लेता हूँ। वैसे मैंने अभी कुछ चेक नहीं किया है कि मेरे भी कितने सही हैं या फिर पूर्णतः स्तर कितना है सबसे बात करके।
सो।
जैसे ही मैं सब कुछ चेक करूंगा शाम को सात आठ बजे के पास हम दोबारा मिलेंगे, दोबारा सबको बिल्कुल सही तरीके से मैं बताने वाला हूं। फिलहाल मेरा एक आइडिया आप ले सकते हो कि पिचहत्तर नंबर जिसके हैं, सत्तर से पिचहत्तर नंबर, वो बिल्कुल सेफ अपने आप को मानकर चले। तो thank you so much guys, बहुत अच्छा पेपर था। खैर अब देखते हैं, कुछ क्वेश्चन हिस्ट्री के थे, जो एक क्वेश्चन बहुत पहले का आया हुआ है, पाला शासक वाला, तो देखते हैं उसके बारे में भी क्या होता है, क्या आपत्तियां होती हैं। आपत्ति भी काफ़ी क्वेश्चन में होगी, खासकर शिक्षण को शिक्षण में। सो लेट्स पूरी विवेचना आपको बताएंगे। इस समय तो बस थोड़ा बहुत ही बताना था, आपसे बात करनी थी। और thank you so much guys हमारे साथ के लिए। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो, बिना कमेंट किए मत जाना। Thank you so much guys, bye bye, take care. आप देख रहे थे vision online study. जल्द ही सी टेट की तैयारी भी शुरू कर रहे हैं। वेल, पहले आप ये बताइए, शाम को मिलते हैं, बाय बाय।